जो भी कपल्स प्रेगनेंसी के लिए ट्राई कर रहे होते हैं उनके मन में हमेशा ही एक क्यूरियोसिटी बने रहता है ओवुलेशन के तुरंत बाद ये जानने के लिए कि इस महीने उनका गर्भ ठहरा है या फिर नहीं। जनरली पीरियड मिस होने को हम प्रेगनेंसी का एक कंफर्मेटरी साइन मानते हैं। अगर आपका पीरियड मिस हो जाता है उसके 4 से 5 दिन के बाद अगर आप यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट करते हैं या फिर ब्लड प्रेगनेंसी टेस्ट करते हैं और उसमें पॉजिटिव रिजल्ट आता है, अभी जाकर आप कंफर्म मान सकते हैं कि आपका गर्भ ठहर गया है या फिर आप प्रेग्नेंट हो चुके हैं। लेकिन उस टाइम तक इंतज़ार करना भी बहुत ही डिफ़िकल्ट होता है और बहुत सारे महिलाएं तभी यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट करते हैं या फिर ब्लड प्रेगनेंसी टेस्ट करते हैं जब उनको प्रेगनेंसी का कुछ साइंस एंड symptoms नज़र आते हैं और वो भी पीरियड मिस होने से पहले। सो, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि जब भ्रूण गर्भाशय में स्थापित होता है यानी कि यूट्रस में इम्प्लांट होता है और जब से आपका प्रेगनेंसी का जर्नी स्टार्ट होता है तभी से ही यानी कि इसी मोमेंट से ही आपको प्रेगनेंसी का क्या-क्या लक्षण आ सकते हैं। तो चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं आज का वीडियो। जब आपका फर्टिलाइज्ड एम्ब्रियो जाकर आपके यूट्रस के वाल में इम्प्लांट होता है या फिर आरोपित होता है तभी से ही आपको हल्का फुल्का दर्द होना शुरू होता है, जिसको कि हम IMPLANTATION क्रैम्प बोलते हैं। ये जो दर्द होता है ये प्रेगनेंसी का सबसे पहला लक्षण माना जाता है और प्रेगनेंसी का सबसे पहला दर्द भी यही होता है। तो चलिए जानते हैं कि ये दर्द आपको कैसा महसूस हो सकता है। ये जो दर्द है वो पीरियड के दर्द जैसा ही होता है, लेकिन इसका इंटेंसिटी बहुत ही कम होता है। आपको आपके पेट के निचले हिस्से में यानी कि नाभि के निचले हिस्से में, आइदर पेट के राइट साइड में या फिर लेफ्ट साइड में या फिर ठीक आपके पेट में मिडिल पोर्शन में थोड़ा बहुत क्रैम्पिंग महसूस हो सकता है। ये जो दर्द बहुत ही स्वीट होता है, बहुत ही हल्का होता है, जिसको कि हम IMPLANTATION क्रैम्पिंग बोलते हैं। IMPLANTATION क्रैम्पिंग के साथ साथ आपको IMPLANTATION ब्लीडिंग भी महसूस हो सकता है, क्योंकि जब आपका भ्रूण आपके यूट्रस में इम्प्लांट होता है तो वहाँ पर कुछ टिश्यू रप्चर होता है, तो इसके वजह से हल्का सा ब्लीडिंग आपको हो सकता है, जिसको कि हम IMPLANTATION ब्लीडिंग बोलते हैं। इसका कलर पिंक हो सकता है या फिर डार्क ब्राउन हो सकता है। इसमें क्लॉट्स बिल्कुल भी नहीं आता है या फिर टिश्यू भी बिल्कुल नहीं आता है। इसको ब्लीडिंग ज़रूर बोलते हैं, लेकिन ये स्पॉटिंग टाइप का ही होता है और ये लगभग 1 से 1.5 दिन तक चल सकता है। ये जो IMPLANTATION ब्लीडिंग है कंटिन्यूस नहीं होता है। सपोज आपको अभी 3-4 बूंद ब्लीडिंग हो गया या फिर स्पॉटिंग हो गया, उसके 3-4 घंटे के बाद फिर से 1 या 2 बूंद या फिर 1 और 2 ड्रॉप फिर से ब्लीडिंग या फिर स्पॉटिंग हो गया। ऐसे ही आपको 1 से 1.5 दिन या फिर मैक्सिमम टू मैक्सिमम 2 दिन हो सकता है। इससे आप पीरियड समझकर बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइएगा। अगर फिर भी आप कंफ्यूज हो रहे हैं तो आपको मैं बता दूं कि ये IMPLANTATION ब्लीडिंग आपके ओवुलेशन के लगभग 8 से 12 डेज़ के बाद ही होता है, यानी कि जब आपका पीरियड आने वाला होता है, यानी कि आपका जो ड्यू डेट होता है उसके जस्ट 3-4 दिन पहले या फिर एक हफ्ते पहले ही आपको हो सकता है। अगर आप इस टाइम ब्लड प्रेगनेंसी टेस्ट करेंगे तो आपको पॉजिटिव रिजल्ट आने का पूरा चांस है, लेकिन अगर आप इस समय यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट करेंगे तो आपको फॉल्स नेगेटिव आने का बहुत ज़्यादा चांस है।
क्योंकि आपकी यूरिन में इतनी क्वांटिटी का एचसीजी हार्मोन अभी मौजूद ही नहीं होता है कि वो यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट किट में पकड़ में आ सके। इसके अलावा और जो सारे लक्षण होते हैं प्रेगनेंसी का वो है ब्रेस्ट में टेंडरनेस। ये बहुत ही प्रोमिनेंट लक्षण होता है। लगभग 90 टू 95% महिलाओं में ये दर्द दिखाई देता है। जब आपका प्रेगनेंसी ठहर जाता है तो आपका ब्रेस्ट बहुत ही टेंडर हो जाएगा, मुलायम हो जाएगा, सेंसिटिव हो जाएगा, उसमें भारीपन आ जाएगा और आपका जो निपल का हिस्सा है वो भी डार्कन होने शुरू हो जाएगा और निपल भी प्रोट्रूड होने लगेगा। एरियोला का जो पार्ट है यानी कि जो काला वाला सर्कल जो पार्ट है वो भी चौड़ी होने लगे और ब्रेस्ट में ये जो बदलाव होता है वो एक कन्फर्मेटरी साइन होता है प्रेगनेंसी का। इसके साथ साथ और जो एक प्रोमिनेंट साइन होता है प्रेगनेंसी का वो है कि ओवुलेशन के बाद आपका बॉडी टेम्परेचर हल्का सा बढ़ा हुआ रहेगा, क्योंकि ओवुलेशन के दौरान आपका जो बेसल बॉडी टेम्परेचर है वो 1 या फिर 2 डिग्री बढ़ता है। लेकिन अगर आपका गर्भ नहीं ठहरता है तो फिर से वो ड्रॉप हो जाता है। लेकिन अगर आपका गर्भ ठहरता है तो ओवुलेशन के 10 से 12 दिन तक भी आपका बासल बॉडी टेम्परेचर बढ़ा हुआ ही रहेगा, यानी कि आपको बुखार बुखार जैसा लगेगा। तो अगर आपको ऐसा symptoms महसूस हो रहा है तो ये भी प्रेगनेंसी का एक पक्का लक्षण माना जाता है। सो, अगर आपका प्रेगनेंसी ठहर जाता है तो आपके शरीर में डेफिनेटली ये बहुत सारे हार्मोन्स का डेवलप होना शुरू हो जाएगा, जैसे कि ईस्ट्रोजन, प्रोजेस्ट्रॉन और एचसीजी हार्मोन। तो इस हार्मोन के वजह से भी आपको और भी सारे symptoms नज़र आने शुरू कर देंगे, जैसे कि आपको गले में खराश हो सकता है, आपको फ्रिक्वेंट यूरिनेशन यानी कि बार बार पेशाब लग सकता है, क्योंकि आपके शरीर में ब्लड का जो फ्लो है वो बहुत तेज़ी से बढ़ने लगा, क्योंकि आपका शरीर बहुत तेज़ी से काम करने लगेगा उस भ्रूण को सपोर्ट करने के लिए या फिर आपके बच्चे को ग्रोथ में सपोर्ट करने के लिए। तो इसके वजह से आपको बार-बार पेशाब भी जाना पड़ सकता है। साथ ही साथ आपका बॉडी बहुत तेज़ी से काम करने लगेगा, सो इसके वजह से आपको थकान भी बहुत ज़्यादा महसूस होगा। आप बहुत ही ज़्यादा लेथर्जिक फील करेंगे, कुछ काम ना करते हुए भी आप थक जाएंगे। आपको नींद भी बहुत आ सकता है, आपको मूड स्विंग्स भी बहुत हो सकता है, यानी कि कभी आप बहुत खुश हो जाएंगे, कभी आपको बहुत ज़्यादा ही सैड फील होगा, वो भी बिना कुछ वजह से। और सबसे लास्ट में प्रेगनेंसी का जो सबसे महत्वपूर्ण लक्षण होता है वो है उल्टी होना, मतली होना या फिर मॉर्निंग सिकनेस। अगर आपका गर्भ ठहर गया है तो प्रेगनेंसी हार्मोन के वजह से आपको उल्टी आना या फिर मतली जैसा महसूस होना या फिर मॉर्निंग सिकनेस होना एक आम बात है। तो ये जो लक्षण है वो प्रेगनेंसी का प्रोमिनेंट लक्षण होता है, क्योंकि यह लक्षण पीएमएस यानी कि प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम में नज़र नहीं आता है। अगर आपको पीएमएस पता नहीं है तो आपके जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं कि जो महिलाओं का हार्मोनल इम्बैलेंस होता है पीरियड से पहले उनको प्रेगनेंसी जैसे symptoms नज़र आते हैं, लेकिन उसमें से ये मतली या फिर मॉर्निंग सिकनेस नहीं होता है। मैं।